होलिका दहन एक ऐसा दिन माना गया है जिसमें आप अपनी सभी परेशानियों का अंत कर सकते हैं। यह दिन बुराई के अंत के रूप में अत्यधिक मान्यता रखता है, यानी कि इस दिन बुराई का अंत हुआ था। हिरण्यकश्यप की बहन होलिका ने भगवान विष्णु भक्त प्रहलाद को मिटाने के लिए उसे अपने गोद पर रखकर अग्नि में प्रवेश किया था, क्योंकि होलिका को यह वरदान था कि उसे आग नहीं जला सकती। लेकिन हुआ क्या, भगवान विष्णु की महिमा के कारण होलिका तो जलकर राख हो गई, लेकिन प्रहलाद को रत्ती भर भी नुकसान नहीं हुआ। तो यह सब भगवान विष्णु की भक्ति के कारण ही संभव हो पाया और भगवान विष्णु भक्त प्रहलाद की एक बहुत बड़ी समस्या या परेशानी का अंत हुआ। तो होलिका दहन का दिन जिस प्रकार होलिका का जलकर अंत हुआ था, ठीक उसी प्रकार हम होलिका की अग्नि में अपनी सभी परेशानियों का अंत कर सकते हैं और हर प्रकार की वह सुख सुविधा, सुख समृद्धि, यश वैभव आदि वह सब प्राप्त कर सकते हैं जिसके बारे में हम सोच सकते हैं। होलिका दहन का समय अपने जीवन की परेशानियों के अंत के लिए और सुख समृद्धि प्राप्त करने के लिए सबसे उचित दिन माना गया है। इसे आप किसी भी होलिका दहन में कर सकते हैं। तो आज मैं ऐसे आपको कार्य बताने जा रहा हूं जिससे आप अपने जीवन में सुख समृद्धि प्राप्त कर सकते हैं और अपने जीवन की सभी परेशानियों का अंत कर सकते हैं। साथ ही मैं राशि के अनुसार भी आपको इस दिन होलिका दहन में क्या आहुति देनी चाहिए जिससे आपकी कुंडली में जिन ग्रहों का अशुभ प्रभाव है उनसे आप बच पाएं। तो आप यह सब जानने के लिए वीडियो के अंत तक मेरे साथ बने रहें और जो नए व्यूअर्स चैनल पे हैं, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिए जिससे चैनल पर अपलोड होने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे और आप वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें। तो चलिए शुरुआत करते हैं और जानते हैं होलिका दहन में किए जाने वाले उपायों के संबंध में। आप होली में किए जाने वाले उपायों से कई प्रकार के दोषों से मुक्ति पा सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आप पर नजर दोष है या आपके परिवार पर किसी की बुरी नजर लग गई है, तो इस नजर दोष से छुटकारा पाने के लिए परिवार के हर सदस्य के लिए आप एक एक नारियल लें और हर व्यक्ति इसे दक्षिणावर्त दिशा में सात बार घुमाएं और होलिका दहन की अग्नि में इसका भी दहन कर दें। ऐसा करने से केवल नजर दोष दूर नहीं होता, बल्कि आपके कार्य में आने वाली सभी बाधाएं समाप्त हो जाती हैं। वहीं जिन छात्रों को अपने पढ़ाई क्षेत्र में अच्छे परिणाम प्राप्त करने हैं या वह बहुत अधिक मेहनत करने के बाद भी वह परिणाम प्राप्त नहीं कर पाता जिसका वह हकदार है, तो उसे होलिका दहन की राख लेकर उसका अपने लिए एक लॉकेट बना लेना चाहिए और उसे अपने गले में धारण करना चाहिए। इससे उस छात्र को अपने क्षेत्र में शुभ परिणाम मिलने शुरू हो जाएंगे। अगर आप जीवन में समृद्धि चाहते हैं तो ऐसे जातकों को होलिका दहन की राख का तिलक रोज लगाना चाहिए। इससे समृद्धि तो आती ही है, इसके अलावा उसका आकर्षण भी बढ़ता है। साथ ही आप इस राख को एक पीले कपड़े में बांधकर जहां आप अपना धन रखते हैं उस धन स्थान पर इसे रख दें। इससे आपके जीवन में कभी भी आर्थिक समस्या नहीं बन सकती। अगर पति पत्नी के बीच अक्सर लड़ाइयां होती हैं, विवाद की स्थिति बनी रहती है, तो ऐसे जातकों को सात गोमती चक्र लेकर इसे अपने हाथ में रखकर होलिका अग्नि के सामने 108 बार अपने इष्ट देवता के मंत्रों का जाप करें। जिन विवाहित लोगों के बीच अक्सर झगड़ा होता है या बहस होती है, उन्हें इस गोमती चक्र को भगवान शिव और माता पार्वती को एक साथ अर्पित करना चाहिए। इससे रिश्ते में सुधार आने लगता है तथा दोनों के बीच नजदीकियां बढ़ती हैं। वहीं अगर हम इस दिन होलिका दहन के आहुति की बात करें कि किस राशि को इस दिन होलिका अग्नि में क्या आहुति देनी चाहिए, तो उसमें मेष राशि के जातकों को होलिका दहन में गुड़ की आहुति देनी चाहिए। वहीं वृषभ राशि के जातकों को होलिका दहन की अग्नि में मिश्री की आहुति देनी चाहिए। मिथुन राशि के जातकों को कच्चे गेहूं की बाली की आहुति देनी चाहिए। अगर कर्क राशि की बात करें तो कर्क राशि के जातकों को चावल या सफेद तिल की आहुति होलिका दहन की अग्नि में देनी चाहिए। सिंह राशि के जातकों को लोहबान की आहुति इस अग्नि में देनी चाहिए। कन्या राशि के जातकों को पान व हरी इलायची की आहुति देनी चाहिए। तुला राशि के जातकों को कपूर की आहुति इस अग्नि में देनी चाहिए। वृश्चिक राशि के जातकों को गुड़ की आहुति होलिका दहन की अग्नि में देनी चाहिए। धनु राशि के जातकों को चने की दाल की आहुति देनी चाहिए। मकर राशि के जातकों को काले तिल की आहुति इस अग्नि में देनी चाहिए। वहीं कुंभ राशि के जातकों को काली सरसों की आहुति देनी चाहिए। मीन राशि के जातकों को पीली सरसों की आहुति इस अग्नि में देनी चाहिए। यह राशि के अनुसार ग्रहों से संबंधित आहुतियां थी जो व्यक्ति को बहुत चमत्कारिक और लाभकारी परिणाम देती है। उनकी कुंडली में उनके शुभ योगों में वृद्धि होती है। तो यह सब होलिका दहन से संबंधित महत्वपूर्ण उपाय थे जिन्हें कर कर आप अपने जीवन की परेशानियों का अंत कर सकते हैं और जीवन में सुख समृद्धि को प्राप्त कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। जो भी दर्शक चैनल पर नए हैं, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिए, जिससे चैनल पर अपलोड होने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। और आप वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें। धन्यवाद।